2023 के बाद 2024 साल बदला, कैलेंडर बदला, लेकिन हर बार की तरह पूरे Indian Cinema को जो फिल्म बदल सकती है उसके लीड एक्टर का नाम नहीं बदला। Prabhas द डायनासोर बंदे की मूवीज का reaction चाहे जैसा हो, लेकिन सब्जेक्ट, वैरायटी और पब्लिक अटेंशन एकदम नंबर वन, नो कॉम्पिटिशन। kalki 2898 AD ऐसी फिल्म जिसको लोग बहुत हल्के में ले रहे हैं, बट शायद पता भी नहीं है किसी को जिस हॉलीवुड से कम्पीट करने के सपने हम देखा करते थे, उस हॉलीवुड के सबसे बड़े इवेंट में जाकर इस फिल्म ने बता दिया Indian Cinema किसी से कम नहीं है बॉस, पैन इंडिया नहीं पैन वर्ल्ड फिल्म रिलीज करके बताएंगे। सोचो सिर्फ 40 करोड़ में बनने वाली हनुमान को पब्लिक इतना सपोर्ट कर सकती है, उसके स्पेशल इफेक्ट्स वगैरह देखकर लोग लिटरली पागल हो गए थे। तो kalki जैसी फिल्म अगर 50% भी सही बन गई, सारे रिकॉर्ड्स खत्म हो जाएंगे। हॉलीवुड से लड़ना तो छोड़ो, हम खुद का हॉलीवुड घर ले आएंगे। और देखो कल जो फिल्म का poster आया है वो लिटरली आपको किसी इंटरनेशनल movie जैसा फील कराएगा, मास विद क्लास का डेडली कॉम्बिनेशन। एक फ्यूचरिस्टिक poster लग रहा है ये, जो सिर्फ छोटा सा सैंपल है prabhas के डिफरेंट लुक्स का फिल्म के अंदर। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर तीन टाइमलाइंस होंगी। जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोई poster जनरेट करता है ना, ठीक वैसा स्मार्ट, स्टाइलिश और इम्पैक्टफुल ट्रांसफॉर्मेशन दिया है prabhas को। देखो आप सपोर्ट करो या ट्रोल करो, लेकिन इस बात को इग्नोर नहीं कर पाओगे कि prabhas जैसा रिस्क टेकर एक्टर शायद फिल्म इंडस्ट्री में कोई दूसरा नहीं होगा। बाहुबली के बाद साहो, उसके बाद राधे श्याम, फिर आदि पुरुष, सलार और अब kalki 2898 AD। बहुत सारी मूवीज एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट हैं। Prabhas का कैरेक्टर फिल्म से रिवील किया गया है एज bhairava। महाशिवरात्रि पे लॉर्ड शिव के अवतार को प्रेजेंट करना। अब शुरू होता है kalki का काउंटडाउन। भैरव को जोड़ा जाता है डिस्ट्रक्शन के साथ, भगवान शिव का रौद्र रूप जो डर का सर्वनाश करता है और अपने भक्त की रक्षा करता है। poster पे फ्यूचर स्ट्रीट्स ऑफ काशी भी बड़ा बड़ा लिखा है, जो शायद प्रेजेंट डे काशी मतलब वाराणसी से कनेक्टेड है, इनडायरेक्टली भगवान शिव का प्रेजेंस। तो मतलब बात साफ है, kalki में prabhas एक सेवियर का रोल प्ले करेंगे जो पूरी दुनिया को बचाने वाला है कलयुग के सबसे बड़े राक्षस से। राक्षस हैं kamal haasan सर, माने असुर कली, जो कलयुग में इंसानों को अपने वश में करके उनसे सारे बुरे काम करवाता है। पता तो ये भी चला है कमल सर का कैरेक्टर हॉलीवुड के सुपर विलन थैनोस से इंस्पायर्ड होगा, माने फर्स्ट पार्ट में बुराई अच्छाई पे जीत जाएगी और इसका अंत करने के लिए ही kalki का जन्म होगा अपनी पृथ्वी पे। अब इंटरेस्टिंग सवाल ये है कि prabhas अगर भैरव है तो kalki का कैरेक्टर कौन प्ले करेगा? भाई फिल्म की स्टार कास्ट बहुत लंबी है, आप सोच भी नहीं सकते ऐसे ऐसे नाम रिवील होते हैं, एस एस राजामौली से लेकर विजय देवरकोंडा, जूनियर एनटीआर वगैरह वगैरह। बाकी अमिताभ सर तो हैं ही, जो शायद 99.99% अश्वत्थामा का कैरेक्टर प्ले करेंगे। इवन prabhas के अगेंस्ट खतरनाक फाइट सीक्वेंस भी होगा। deepika padukone फिल्म में क्या रोल प्ले कर रही हैं, नो आइडिया अभी तक। teaser से इतना पता चल गया था उनका कैरेक्टर थोड़ा इमोशनल टाइप का होगा। देखो इस poster के बाद एक बात तो पक्की है सर, kalki 2898 AD कोई नॉर्मल फिल्म नहीं होने वाली। मेकर्स इस बार सीरियस हैं, आदि पुरुष 2.0 नहीं बनने देंगे। इंडिया में बनने वाली शायद आज तक की सबसे महंगी फिल्म, ऑलमोस्ट 600 करोड़ प्लस बजट बताया जा रहा है। ये poster देखकर समझ आता है पैसा तो लगा होगा। सिर्फ इमेजिन करके देखो, अगर poster इस लेवल का है तो विजुअल्स कितने स्पेशल हो सकते हैं। वीएफएक्स, और पता नहीं क्या क्या, सब कुछ गेम चेंजर साबित होगा। वैसे एक दूसरा फोटो भी रिवील किया था फिल्म की टीम ने, जिसमें बताया गया फिल्म का कोई स्पेशल सॉन्ग इटली में शूट किया गया विद prabhas एंड दिशा। अब भाई पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर पता नहीं क्या दिखाने वाले हैं ये लोग फिल्म में, जिसके लिए इटली जाने की जरूरत पड़ गई। एक्सपेक्टेशंस एकदम आसमान तक जा रही हैं। मुद्दे की बात यह है, थैंक्स टू टीम kalki, बिल्कुल ऐसा ही अपडेट चाहिए था हमें फिल्म के बारे में। अब जाके फीलिंग आ रही है एक सुपर हीरो फिल्म की। गुड न्यूज ये भी है कि फिल्म की रिलीज डेट में नो चेंजेस हैं सर, सिर्फ दो महीने बाद इंडिया में बैठकर हम लोग हॉलीवुड के दर्शन करेंगे। क्या बोलते फिर Prabhas 2024 फाइनली द कमबैक जिसका इंतजार सबको है, या फिर आदि पुरुष 2.0 बनने का डर तो नहीं लग रहा? 0.1% चांस हाँ कि ना, बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.